Hello, hello, hello. Good afternoon, good afternoon everyone. Uh, very welcome all of you. तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आफ्टरनून का सेशन। सॉरी दो दिन मैंने सेशन नहीं लिया, मंडे ट्यूसडे स्पेशली, और वो लेना था लेकिन सिर्फ नहीं ले पाया किसी इंसिडेंट की वजह से। ठीक है, तो चलिए खैर अब थोड़ा सा ज़रूरी है तो इंसिडेंट से ओवरकम करना पड़ेगा। There is little bit bad news कि थोड़ा सा मेरा प्रॉब्लम जो है वो एक इंसिडेंट की वजह से प्रॉब्लम आ गया, बट चलिए कोई बात नहीं, कोशिश करते हैं हर बार की तरह हर चीज़ों से ओवरकम करके क्लासेस को कंटिन्यू रखने की। सो एवरीवन, सबको welcome करता हूँ मैं, अ वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। तो चलिए बच्चों बिना किसी समय को बर्बाद करें, समय को वेस्ट करें, अपनी प्रिपरेशन को वापस कंटिन्यू करते हैं। वैसे तो मेरा प्लान था कि ये जो वेकेशंस हैं इसमें भी आपके मैं सेशंस थोड़े बढ़ाऊं, लेकिन 12 तारीख को थोड़ा सा कुछ इंसिडेंट हो गया जिस वजह से सेशंस मैं नहीं ले पाया, तो sorry for that, but, uh, I will compensate कि जो भी आने वाले दिन हैं उसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगी जितना सेशन ले सकता हूँ आप लोग के लूँ। और स्पेशली जो अभी आपके BARC और इसके लिए कुछ स्पेशल सेशन कराने की सोची थी, या जीडीसी है या आपका, अ, मेंस का एग्ज़ाम है, उसके लिए जितने भी मैक्सिमम सेशन हम लोगों ने प्लान किए थे वो हम सब कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो टेंशन ना लीजिएगा, बिल्कुल घबराइएगा नहीं, ठीक है ना। हम लोग जो है सेशन को सारे ही कंटिन्यू कराएँगे जितना भी आप लोगों से प्रॉमिस किया था। चलिए, so let's start with today's session. आज के एमसीक्यू सेशन को स्टार्ट करते हैं बच्चों बिना किसी देरी के। और यहाँ पे क्वेश्चंस जो है आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ, that is from the applied thermal portion. Savindra Patel ji, जिसने भी अब बुक ऑर्डर करी है बच्चों, वो बाय डिफॉल्ट किसी ने बुक ऑर्डर करी है क्योंकि बुक का स्टॉक पूरी तरह से फिनिश हो गया है, तो प्लीज़ एक बार कॉल करके टीम को संपर्क कर लें, ठीक है ना, कि बुक है अवेलेबल कि नहीं, क्योंकि नहीं है तो फिर आप अपना रिफंड ले लीजिएगा अभी फिलहाल, क्योंकि अभी थोड़ा रुकना पड़ेगा। चलिए बच्चों, सो लेट्स बिगिन the पहला क्वेश्चन है, the cycle efficiency of an ideal Rankine engine is usually calculated using which of the following quantities. तो बच्चों यहाँ पे क्या कह रहा है कि cycle efficiency of an ideal Rankine cycle, जो भी आपकी आइडियल रैंकाइन साइकिल है उसकी अगर बात करें, is usually calculated using which of the following quantities, कौन सी क्वांटिटीज को लेके हम लोग आइडियल रैंकाइन साइकिल को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप सब लोग जानते हैं बच्चों कि अगर हम एफिशिएंसी की बात करते हैं रैंकाइन साइकिल की, तो जनरल एफिशिएंसी हमारी क्या होती है कि जो भी हमारा डब्ल्यू नेट है, है ना, जो भी हमारा डब्ल्यू नेट है डिवाइड बाय क्यू इनपुट अगर हम लें, है ना, ये लेते हैं। और नेट में हम लोग क्या लेंगे, that is we have a turbine work, ठीक है ना, माइनस पंप वर्क, ठीक है, और अपॉन क्यू इन को करेंगे। तो ऐसे में अगर मैं टरबाइन वर्क ले रहा हूँ, पंप वर्क ले रहा हूँ, क्यू इनपुट ले रहा हूँ, जो भी ले रहा हूँ, उस सब में क्या हिसाब से ले रहा हूँ, क्या एंट्रोपी ऑफ द कंपोनेंट या एंथैल्पी ऑफ द कंपोनेंट लूंगा। तो वी ऑल नो दैट, ठीक है, हम सबको पता है कि we always take a enthalpy of the component. तो चाहे हम टरबाइन का वर्क निकालें या पंप वर्क निकालें, वी हमेशा क्या कैलकुलेट करेंगे हम, दैट इज फंक्शन सिस्टम की एंथैल्पी कैलकुलेट करेंगे। There is enthalpy difference of the components, ठीक है ना। तो इसलिए B is the correct answer. Next question पे आते हैं। From the options, from the options given below, which of these boilers are at a greater risk of bursting? तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था बच्चों कि ये क्वेश्चन जो है वो फिक्स नहीं है, ये ऑप्शन टू ऑप्शन इसका आंसर वेरी करेगा कि ऑप्शन दिए क्या हैं। जैसे कि वो कह रहा है कि इन सभी ऑप्शंस में से, इन सभी ऑप्शंस में से कौन सा बॉयलर में जो है वो बस्टिंग का रिस्क सबसे ज्यादा है। इन सभी ऑप्शंस में से कौन सा बॉयलर जो है जिसमें बस्टिंग का रिस्क जो है वो सबसे ज्यादा है। तो बताएं बच्चों, अगर इनमें ऑप्शन की बात करें तो Lancashire boiler, we know that that is a fire tube boiler है। कोखरन बॉयलर भी हमारा फायर ट्यूब बॉयलर है, कॉर्निश बॉयलर भी हमारा फायर ट्यूब बॉयलर है, लेकिन बैबकॉक बॉयलर हमारा क्या है, वाटर ट्यूब बॉयलर है। और अगर हम वाटर ट्यूब बॉयलर की बात करें तो वाटर ट्यूब में जो है वो प्रेशर कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली प्रेशर जो है वो हाई होता है, ठीक है, कंपैरेटिवली बोलेंगे सिर्फ मैं, कंपैरेटिवली प्रेशर जो है वो हाई होता है, ठीक है। मेरी राइटिंग इतनी साफ नहीं आएगी बच्चों, अभी दो तीन दिन लगेंगे इसको साफ होने में, मतलब ऑब्वियसली बात है उल्टे हाथ में लिखने में, ठीक है ना, थोड़ा सा प्रॉब्लम तो आएगी, बट आप लोग अगर कंटिन्यू एफर्ट बनाए रखेंगे तो मैं बता रहा हूँ सब कुछ पॉसिबल है, ठीक है ना। अभी छोटी-छोटी जो प्रॉब्लम दिख भी रही हैं ये भी शायद कोई प्रॉब्लम नहीं करेगी अगर आप लोग कंटिन्यूस एफर्ट बना के रखेंगे। जैसे कभी आपको मेरे सपोर्ट की ज़रूरत है तो कभी मेरे को आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। जस्ट आप मोटिवेटेड रहिए, अपने सेशंस को अच्छे से अटेंड करिए और खूब पार्टिसिपेट करिए सेशंस में। We will definitely do that, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, बैबकॉक विलकॉक्स बॉयलर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं। X is a device that has to be used if one wants to generate a steam that is almost fully dry. What is X? तो वो कह रहा है X एक ऐसा डिवाइस है, ठीक है, X एक ऐसा डिवाइस है जिसको हम यूज करते हैं if one wants to generate a steam that is almost fully dry. हम स्टीम को फुली ड्राई करने के लिए यूज कर रहे हैं, तो वो एक्स डिवाइस क्या है बच्चों जिसमें हम स्टीम को फुली ड्राई, फुली ड्राई का कहने का मतलब क्या है कि हम क्या करना चाह रहे हैं, हम सुपर हीट करना चाह रहे हैं ना, हम सुपर हीट करना चाह रहे हैं। तो सुपर हीट करने की अगर हम बात करेंगे तो सुपर हीट करने का एक ही तरीका है, that we have to use a super heater. क्या बॉयलर से हम ड्राई करने की कोशिश या अन, अन, अनवेंटेड फर्नेस की बात करें या वुडन बर्निंग, तो बच्चों यहाँ पे क्लियर है that is a super heater जो है हमारा वही एक एक्स ऐसा डिवाइस हो सकता है जो हमारा क्या करेगा, इसको हमारा मोर ड्राई करने की कोशिश करेगा। Okay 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 Sarvendra Patel ji, पर फिर भी एक बार आप कॉल कर लीजिए, आपकी ट्रैकिंग आईडी होगी उससे अगर आपकी बात वो हो रखी है तो फिर पक्का आपको भेज दी होगी। एक बार प्लीज ट्रैकिंग आईडी वगैरह एक बार चेक कर लीजिए, ट्रैकिंग आईडी से चेक करवा लीजिएगा। आप ट्रैकिंग आईडी मांग सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो ट्रैकिंग आईडी आप मांग भी सकते हैं कॉल करके, क्योंकि सेवन डेज के अंदर अंदर बुक सब जगह पहुँच जाती है, इन केस अगर कोई ऐसा छुट्टी या कोई ऐसा प्रॉब्लम ना रहा हो तो। ठीक है, next question, while running an air compressor, ठीक है आइए बच्चों क्वेश्चन की तरफ। सुमन कुमार जी अभी तो कंटिन्यू रख लीजिए आप प्रिपरेशन, क्योंकि अभी देखिए एक दो दिन के अंदर रिजल्ट आने वाला है। अगर हम प्रीवियस डेट को माने मेंस की, तो प्रीवियस डेट के हिसाब से फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में पेपर हो जाना चाहिए। तो मतलब फिफ्टीन डेज में अगर पेपर होने वाला है तो उसके रिजल्ट जस्ट आने ही वाला होगा, क्योंकि ऐसा होता है, पिछली बार भी ऐसा हुआ था कि पंद्रह दिन के अंदर पेपर हो गया था। तो मतलब अगर पंद्रह दिन के अंदर पेपर होने वाला है तो बस आज और कल में ही रिजल्ट आने वाला होगा, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए, while running an air compressor in a multi-stage compression method, which one of the following is not a proven advantage over a method of single stage compression? तो बच्चों नॉट पूछ रहा है, सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, आपको कह रहा है while running an air compressor in a multi stage, multi stage compressor से हम लोग जो कंप्रेस कर रहे हैं, which one of the following is not a proven advantage over the method of single stage compression. इसमें से कौन सा उसका एडवांटेज नहीं है पूछ रहा है, ठीक है ना, एडवांटेज नहीं है पूछ रहा है बच्चों, ठीक है। तो पहला है यहाँ पे reduces losses due to air leakage, दूसरा है इंप्रूव्ड लुब्रिकेशन, तीसरा है इंप्रूव्ड वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी, और चौथा है less expensive with longer life. बताएँ बच्चों, क्वेश्चन I think आप लोगों ने करा भी होगा।
तो यहाँ पे देखो बच्चों क्या है हमारे पास, while running an air compressor की अगर हम बात करें कि एयर कंप्रेसर के बारे में अगर मैं बात करूँ तो वी ऑल नो that कि हम मल्टी स्टेज कंप्रेशन की अगर बात करें तो मल्टी स्टेज हम कब करना चाह रहे हैं, जब हम हाई प्रेशर रेशियो पे पहुँचना चाह रहे हैं और कंप्रेसर वर्क को नहीं बढ़ाना चाह रहे हैं ज्यादा, तो तब हम क्या करते हैं कि सिमिलर टाइप ऑफ कंप्रेसर के बीच में इंटरकूलर लगा के हम मल्टी स्टेजिंग करते हैं। तो ऐसे में वो कह रहा है कि अगर which of the following is not a proven advantage over the method, इनमें से कौन सा एडवांटेज नहीं है, तो नहीं है जो यहाँ पे बिल्कुल बेकार एडवांटेज दिख रहा है जो नहीं हो सकता वो क्या है, that is a less expensive with longer life, less expensive with longer life, क्योंकि it reduces, अगर हम सिंगल स्टेज की बात करें, सिंगल स्टेज के ऊपर मल्टी स्टेज की बात करें तो वो एयर लीकेज को भी कम करता है, लॉसेस को भी कम करता है, लुब्रिकेशन, इसको आप एडवांटेज के तौर पे भी ले सकते हो। इन तीनों पॉइंट को याद रखो कि ये तीनों पॉइंट जो है वो मल्टी स्टेज की एडवांटेज है ओवर सिंगल स्टेज, ठीक है ना। तो इसको आप ऐसे भी याद रखो, खासकर ये वाली एडवांटेज जो है वो पेपर में ज्यादा पूछी गई है, इंप्रूव्ड वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी करके, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next, X is a process carried out to maintain the level of total dissolved solids in the boiler water. What is X? चलिए अब देखो अगेन यहाँ पे क्या है, जैसे वहाँ पे पूछा था कि X क्या है जिससे हम लोग क्या कर रहे हैं, इंप्रूव कर रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि वो X क्या है जो हमारे क्या करता है, जो मेंटेन करता है level of dissolved solids in the boiler. Boiler water में जो डिसॉल्व सॉलिड्स हैं उनके लेवल को मेंटेन करता है। मेंटेन करता है मतलब कि अगर ज्यादा बढ़ता है तो वो रिमूव करता है। तो deposit control, external water treatment, boiler melt down या बॉयलर ब्लो डाउन। तो there is a boiler blow down जिसका काम ही यही है कि जो भी सेडिमेंट और सॉलिड्स है डिसॉल्व इन वाटर उसको अलग कर देना, उसको अलग कर देना। कुछ नहीं नीरज सिंह जी, छोड़िए अपनी दुख पीड़ा, क्या बताएँ आपको, एक दिन की होती तो मैं बताता भी कि आज ये हो गया या कल वो हो गया, ये तो अभी दो तीन हफ्ते का रिस्क है, तो इसलिए ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। अगला क्वेश्चन है, while subjecting water to heating techniques identify the sequence in which the various phases of steam are formed upon continuous heating of the sample. देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा।
While subjecting water to heating, ठीक है, जब हम वाटर को हीटिंग कर रहे हैं, हीटिंग टेक्निक कोई भी उसकी यूज कर रहे हैं, identify the sequence in which the various phases of steam are formed when continuous heating of the sample. अब देखिए, जब यहाँ पे अगर हम किसी की भी कंटिन्यूअस हीटिंग कर रहे हैं वाटर की, तो उसमें हमारा सीक्वेंस जो है वो क्या रहना चाहिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट और थोड़ा हटके क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि सबसे पहले क्या है, वाटर जाएगा बॉयलर पे, वाटर जाएगा तो हीट मिलेगी, हीट मिलेगी उससे स्टीम बनेगी। अब स्टीम जो है वो सुपर हीटर में जाएगी, सुपर हीटर से और ड्राई होगी, है ना, कंडीशंस यही चलती हैं। तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है there is a wet steam, dry saturated steam और सुपर हीटेड। अब wet steam, super heated steam या ड्राई सैचुरेटेड स्टीम। तो एक चीज तो आपको क्लियर है बच्चों, ग्राफ से भी जनरली हम जानते हैं कि ग्राफ से भी हमें क्लियर है कि हमारी सबसे पहले तो वेट कंडीशन होगी, वेट कंडीशन के बाद हमारी ड्राई सैचुरेटेड आएगी, और ड्राई सैचुरेटेड के बाद हमारी क्या होगी, सुपर हीटेड कंडीशन होगी। तो सीक्वेंस भी यही रहना चाहिए ना, सीक्वेंस भी यही रहना चाहिए कि there will be a wet condition, there will be a dry saturated condition और there will be a super heated condition. तो यहाँ पे भी सेम बच्चों वही सीक्वेंस है जो कि ए ऑप्शन में दिया हुआ है। There is a wet steam, then dry saturated, then super heated steam. तो A is the correct answer, A is the correct answer. Clear है? Next question, the degree of reactions of a Parsons reaction turbine. बच्चों अब देखो ऐसे क्वेश्चन बहुत परेशान करते हैं ना, इसका एक जबरदस्त सॉल्यूशन मैं कल आपको देने वाला हूं। जैसा मैंने आपको कहा भी था कि हम कुछ कंटेंट तैयार करवा रहे हैं आप लोगों के लिए, तो इसका बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन, मतलब इसका अच्छे से सोल्यूशन हम लोग कल देने वाले हैं। एक सोल्यूशन तो मैं आज ही दूंगा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस का, लेकिन एक सोल्यूशन जो है हम कल देने वाले हैं आपको ई बुक की फॉर्म में, जिससे इस तरह के क्वेश्चंस करने में आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। जैसे यहाँ पूछ रहा है degree of reaction of a Parsons reaction turbine. अब पार्सन्स रिएक्शन टर्बाइन का डिग्री ऑफ रिएक्शन क्या होता है, तो जनरली आपने ऐसे क्वेश्चन करे हुए हैं तो फिर आपको कुछ भी नहीं समझ से आती, लेकिन अगर नहीं करे हुए हैं तो फिर कंफ्यूजन होता रहता है, मतलब जिनकी बात करते हैं हम डेटाबेस क्वेश्चंस की, ठीक है ना। तो यहाँ पे बच्चों we all know that that is a fifty percent, that is a fifty percent. C is the correct answer, C is the correct answer. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है the pressure volume diagram for a Brayton cycle. Brayton cycle के लिए आपको पूछ रहा है, प्रेशर वॉल्यूम डायग्राम आपके सामने है, आपको सीक्वेंस बताना है बच्चों one two three four cycle. अब देखो ब्रेटन साइकिल है, we all know that this is pressure, ये प्रेशर है तो दो तो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस हो गई है ना, दो तो हमारी क्या हो गई, कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस हो गई। तो यहाँ तो क्लियर है कि we have a constant pressure या आइसोबैरिक हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप ऑप्शन के हिसाब से चलिए, ठीक है ना। वी ऑल नो that कि दो हमारी कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस होती हैं, ये वाली भी और ये वाली भी, जिसमें हम हीट का एडिशन और हीट का रिजेक्शन करते हैं, और दो हमारी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस भी होती हैं, ठीक है ना, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस भी होती हैं। सॉरी हाँ, मैं थोड़ा डिसलेक्सिया जैसा लिख रहा हूँ, कई बार बार उल्टे हाथ से अक्षर भी उल्टा लिखा जा रहा है ऐसे, ठीक है। तो ये हमारी क्या है, एंट्रोपिक कांस्टेंट वाली प्रोसेस है। तो यहाँ पे पहला कह रहा है प्रोसेस वन से two represent the reversible isothermal, तो it is not a isothermal process बच्चों, ये आइसोथर्मल तो नहीं है, तो पहले तो काट दें आइसोथर्मल वाले ऑप्शन को ही। दूसरा है प्रोसेस वन से two represent the reversible adiabatic compression process. अब we know that one से टू में प्रेशर देखो बढ़ रहा है, एरो ऊपर को जा रहा है, तो that is a compression process, ये बात बिल्कुल क्लियर है। तो बी जो है वो बिल्कुल सही ऑप्शन है। और process one to two represent the reversible adiabatic expansion process, जो कि गलत है, ठीक है। एक्सपेंशन तो कौन सी है, थ्री से फोर, ये हमारी एक्सपेंशन है, है ना, ये हमारी एक्सपेंशन है जो कि थ्री से फोर है, वो हमारी कंप्रेशन है। और four to one represent the constant temperature, तो ये भी गलत है। तो B is the correct answer बच्चों, लोगों की सभी का लोगों का सही, आज मेरे हिसाब से सभी लोगों ने मैक्सिमम सही आंसर दिया है, है ना, सभी लोगों ने मैक्सिमम सही आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए बच्चों, ओह न्यूमेरिकल आ गया है, अब मेरे लिए टफ है न्यूमेरिकल करना, आप लोग इजीली कर लोगे। चलिए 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 क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट बच्चों। न्यूमेरिकल पे क्या है, air enters the compressor of a gas turbine plant operating on air standard Brayton cycle at 100 kilo pascal and 300 kelvin, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, एयर कंप्रेसर में एंटर कर रही है गैस टरबाइन के, किस कंडीशन में, स्टैंडर्ड ब्रेटन साइकिल, जिसमें प्रेशर P1 जो है वो हमारा है 100 किलो पास्कल, है ना, 100 किलो पास्कल में, ठीक है। और टेम्परेचर जो है हमारा वो है 300 केल्विन। इस कंडीशन में एयर जो है वो एंटर कर रही है कंप्रेसर में गैस टरबाइन के। The compressor pressure, compression is, compressor pressure ratio is हो गए, रेशियो is 10, तो कंप्रेशन प्रेशर रेशियो जो है वो हमारा क्या है, 10 है, ठीक है। What will be the isentropic compression work per KG of air, आपको निकालना है isentropic compression work per KG of air कितना होगा। What will be the isentropic compression of air. चलिए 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 बच्चों सॉल्व करिए, क्या कर सकते हैं इसमें हम। अब ब्रेटॉन साइकिल अभी आपने पीछे देखी आपके, this is the Brayton cycle, ठीक है ना। अब अगर मैं यहाँ पे बोलूं कि कंप्रेशन वर्क मुझे निकालना है तो I can write T two minus T one, है ना भाई, यही तो मुझे करना है, आइसेंट्रोपिक वर्क है, तो मैं simple M C P T two minus T one करूं, ऐसे निकाल सकता हूं। तो अब बात है कि ये T two minus T one के लिए मुझे टी वन तो पता है, what is T two, T two नहीं पता। करना सिंपल है ये क्वेश्चन को, लेकिन क्योंकि सी पी भी मुझे दिया हुआ है वन किलो जूल पर केजी केल्विन, तो करना सिंपल है बच्चों, मुझे और कुछ नहीं, मुझे सिर्फ और सिर्फ C P T two minus T one निकालना है, जिसके लिए मुझे T1 तो पता है, T2 नहीं पता है। तो first we have to calculate T2। अब देखो प्रोसेस आइसेंट्रोपिक है, है ना। प्रोसेस क्या है मेरी, एडियाबैटिक प्रोसेस है। तो किसी भी एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए आप सब लोग जानते हैं, किसी भी एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए, ठीक है, एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए रिलेशन क्या होता है बच्चों? देखो रिलेशन सारे याद रखेगा, P2 upon P1, P2 upon P1 is equals to क्या होता है, P2 upon P1 is equals to T2 upon T1 की power gamma upon gamma minus one ना, बस यही लगाना है। T2 upon T1 की power gamma upon gamma minus one, minus one, ये लगाइए, ये लगाइए। गामा आपको दे रखा है 1.4, ठीक है, कैलकुलेटिव है, ठीक है, कैलकुलेटिव है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां से T2 आप निकाल सकते हैं because ये प्रेशर रेशियो आपको पता है। What is the pressure ratio? You all know that that is the compression ratio, वही pressure ratio that is 10, that is 10, ठीक है ना। ये 10 है तो यहां से मैं T2 निकाल सकता हूं बच्चों, यहां से मैं T2 निकाल सकता हूं, बताइए कोई समस्या आया कितना T2 निकाल के बताइए, T2 आया कितना निकाल के बताइए, जल्दी जल्दी, T2 कितना आया निकाल के बताइए प्लीज। सब लोग सॉल्व करें बच्चों, जैसे पहले आप लोग करते थे वैसे ही प्रॉपर सब सॉल्व करें, खासकर जिनका BARC का एग्जाम बिल्कुल मुंह पे है दो तीन दिन में, उनकी तो कैलकुलेशन थोड़ी फास्ट करनी चाहिए, या उनको तो है अपना एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करना चाहिए। और उम्मीद करता हूँ कि उन्होंने छुट्टियों में भी बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं किया होगा अपना। T2 बताइए कितना आ रहा है, 570, ओके ओके 570 आ रहा है, तो वी हैव अ 570 केल्विन है ना, 570 केल्विन आ रहा है। बस अब यहाँ पुट कर दीजिए। अब आपको पता है you just have to calculate the difference, this is the value 1, 570 minus 300, work done देख लीजिए कितना आ रहा है, 570 माइनस 300 करोगे तो ऑटोमेटिकली 280 के आसपास आ जाएगा। 570 आ रहा है तो, अगर थोड़ा ज्यादा आ रहा है तो बात अलग है। हाँ निकाल दीजिए आंसर कितना आ रहा है, 270 के आसपास आ रहा है, 270, ठीक है ना, 270 kilo joule per KG, 270 kilo joule per KG is the correct answer. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the purpose of preheater in boiler? What is the purpose of preheater in boiler? Boiler में प्री हीटर का पर्पस क्या है बच्चों? वी ऑल नो that कि जो भी कंबशन चैम्बर में ऑक्सीजन एयर जा रही है उसको प्री हीट करना, to increase the air temperature by steam. Steam से इंक्रीज कर रहे हैं हम कि वेस्ट गैस से कर रहे हैं? स्टीम से तो नहीं कर रहे हैं ना, किससे कर रहे हैं? To increase the steam temperature by air से कर रहे हैं? नहीं, to increase the temperature by flue gases, जो, जो हमारी फ्लू गैसेस है, वेस्ट गैसेस है, उनसे कर रहे हैं हम लोग। तो C is the correct answer, C is the correct answer, बिल्कुल सही है, C is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In a convergent nozzle the mass flow rate is not a function of, in a convergent nozzle the mass flow rate is not a function of initial pressure of steam, initial condition of steam, whether wet, dry or superheated, throat diameter या exit condition of steam. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे इन अ कन्वर्जेंट नोजल की बात कर रहा है, तो कन्वर्जेंट नोजल की अगर हम बात करें मास फ्लो रेट हमारा क्या होगा, is not a function of, किसका फंक्शन नहीं कहलाता है मास फ्लो रेट। ये अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, क्योंकि पूरा पूरा वैसे भी मास फ्लो रेट का फॉर्मूला तो सबको ध्यान नहीं रहता, ठीक है ना भाई, जो कंप्लीट फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं वो तो वैसे भी किसी को ध्यान नहीं रहता है, ठीक है, बट आप यहाँ से सिर्फ इतना अंदाजा लगा सकते हो कि किसका फंक्शन नहीं होता है। तो you know, you should know that कि कन्वर्जेंट नोजल की अगर हम बात कर रहे हैं या सिंपल बात कर रहे हैं तो मास फ्लो रेट जो है वो किसका फंक्शन नहीं होगा। क्या इनिशियल प्रेशर ऑफ स्टीम का फंक्शन होगा, initial condition of steam whether wet dry और सुपरहीटेड। क्या नोजल, अ, में मास फ्लो रेट इस पे डिपेंड करता है कि इनिशियल कंडीशन क्या है स्टीम की, मतलब कहीं ना कहीं हम बोलें ड्राइनेस फ्रैक्शन जैसी कंडीशन इस पे डिपेंड करता है? बिल्कुल भी नहीं बच्चों। तो याद रखिए यही इसका करेक्ट आंसर होगा। It doesn't depend on the, it does not a function of initial condition of steam. Steam की इनिशियल कंडीशन क्या है, वेदर वेट है, ड्राई है या सुपर हीटेड है, इस पे डिपेंड नहीं करता है। उसकी वेलोसिटी, स्टार्टिंग वेलोसिटी क्या है उस पर बड़ा डिपेंड करता है, ठीक है ना, लेकिन कंडीशन क्या है उस पर डिपेंड नहीं करता, सिर्फ एग्जिट कंडीशन पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। जैसे कि एग्जिट कंडीशन ऑफ स्टीम लिखा है ना, तो इनिशियल कंडीशन पे नहीं डिपेंड करेगा, एग्जिट कंडीशन पे करेगा, थ्रोट डाया पे करेगा और इनिशियल प्रेशर ऑफ स्टीम पे करेगा। क्लियर है, ठीक है ना। B is the correct answer. तो प्लीज करेक्ट करें जिसका भी गलत आंसर जिसने भी दिया है। एग्जिट कंडीशन पे तो डिपेंड करता है बच्चे, एग्जिट कंडीशन पे डिपेंड नहीं करेगा क्यों बोल रहे हो, उल्टा बोल दिया लगभग सबने।
चलिए, the enthalpy of vaporization is minimum at, जो एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन है बच्चों, we all know that enthalpy of vaporization जो है हमारा वो मिनिमम कहाँ पे होता है, तो we know that enthalpy of vaporization को हम क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट ही तो बोलते हैं कि कितनी एंथैल्पी चाहिए वेपराइज होने के लिए, और लेटेंट हीट जो है वो मिनिमम कहाँ होगा, at the critical point, at the critical point, we all know that that is at the critical point. तो यहाँ पे क्रिटिकल टेम्परेचर हम लोग कह सकते हैं कि वहाँ पे जो है वो मिनिमम होगा। क्लियर है? ठीक है ना। ट्रिपल पॉइंट नहीं बच्चे, ट्रिपल पॉइंट नहीं, ट्रिपल पॉइंट नहीं। क्लियर है? ठीक है, ये गलती मत करना ट्रिपल पॉइंट और क्रिटिकल पॉइंट पे। Forced circulation of a water takes place in, forced circulation of water takes place in, इनमें से बच्चों फोर्स्ड सर्कुलेशन जो है वो किसमें देखने को मिलता है? फोर्स्ड सर्कुलेशन मतलब जहाँ हम पंप का प्रयोग कर रहे हैं। क्या locomotive boiler, Babcock Wilcox boiler, Lamont boiler या स्टर्लिंग बॉयलर? तो बच्चों ये क्वेश्चन तो कंफर्म आने ही आने हैं आपके पास। तो फोर्स सर्कुलेशन की अगर हम बात करेंगे तो लोकोमोटिव, हमारे जो भी फायर ट्यूब बॉयलर्स होते हैं वो जनरली हमारे क्या होते हैं, नेचुरल सर्कुलेटेड होते हैं। तो ये इसकी बात करें है ना, हमारा इस, अ, लामोंट, बाकी तो हमें वाटर ट्यूब ही दिया है, अ, ये हमें वो दिया है, उम, उम, फायर ट्यूब, ओनली ये फायर ट्यूब है, बाकी हमारे वाटर ट्यूब ही हैं। और वाटर ट्यूब में हम जानते हैं बच्चों बैबकॉक विलकॉक्स भी नेचुरल सर्कुलेटेड है और हमारा स्टर्लिंग बॉयलर भी नेचुरल सर्कुलेटेड। वाटर ट्यूब में सिर्फ ये दो ही होते हैं नेचुरल सर्कुलेटेड, बाकी सारे हमारे जो होते हैं वाटर ट्यूब वो फोर सर्कुलेटेड होते हैं, चाहे उसमें लॉमॉन्ट बॉयलर आए, चाहे लोफलर बॉयलर आए, चाहे हमारा, अ, बेंसन बॉयलर आए, चाहे हमारा वेलॉक्स बॉयलर आए, ये सभी हमारे क्या आएँगे, फोर्स सर्कुलेटेड बॉयलर्स आएँगे। ठीक है ना, ये चीज़ का ध्यान रखेगा। इसको भी चाहे आप अलग-अलग तरह से क्लासीफाई कर दीजिए कि नेचुरल सर्कुलेशन में डाल दीजिए, आप नेचुरल सर्कुलेशन में डाल दीजिए सारे fire tubes, all fire tubes plus Babcock Wilcox और स्टर्लिंग बॉयलर, स्टर्लिंग बॉयलर, ये, ये सारे हैं नेचुरल सर्कुलेटेड। ठीक है, और बाकी फोर सर्कुलेटेड में बाकी सारे जो होंगे वो फोर सर्कुलेटेड में आ जाएँगे, रेस्ट ऑफ जो है। ठीक है ना, क्लियर है?
ठीक है, क्या कुछ पढ़ने में दिक्कत आ रही है? पढ़ने में तो कोई दिक्कत नहीं, लिखने में दिक्कत आ रही है, पढ़ने में क्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the efficiency of a Rankine cycle, the efficiency of a Rankine cycle can be improved by, efficiency of a Rankine cycle can be improved by, ठीक है, increasing the temperature at which heat is supplied and increasing the temperature at which heat is rejected. अब देखो बच्चों, एफिशिएंसी रैनकाइन साइकिल की एफिशिएंसी को इंप्रूव हमने कई तरीके से देखा है, पैरामीटर्स को चेंज करके, ठीक है ना, कि ऐसा कर दें तो वैसा कर दें। और मैंने हमेशा कहा है सबसे इजी तरीका क्या है याद रखने का, सबसे इजी तरीका है कि रैनकाइन साइकिल को किस तरह से स्ट्रेच किया जा सकता है, है ना। रैनकाइन साइकिल जो आप बनाते हैं उसको किस तरह से आप स्ट्रेच करते हैं, इस पे बहुत डिपेंड करता है आपका कि आपके रैनकाइन साइकिल जो है वो आपकी उसकी एफिशिएंसी कैसे इंप्रूव होगी। तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है अलग अलग ऑप्शन बच्चों। पहला ऑप्शन है increasing the temperature at which heat is supplied. अब आपको पता है यहाँ आप हीट सप्लाई करते हैं क्यू इन, और यहाँ आप हीट जो है वो रिजेक्ट करते हैं, that is Q out. अब आपको बोल रहा है कि increasing the temperature at which heat is supplied, increasing the temperature at which heat is rejected. अब वो देखो यहाँ पे कह रहा है टेम्परेचर को बढ़ाएँ जिसमें हीट सप्लाई कर रहे हैं, और टेम्परेचर को बढ़ाएँ जहाँ पे हीट रिजेक्ट कर रहे हैं, तो ये तो सही तरीका नहीं है। ऐसे करें और ऐसे करें, ऐसे तो हो सकती है एफिशिएंसी इंप्रूव, तो ये तो काट दीजिए सीधा सीधा। दूसरा है decreasing the temperature at which heat is supplied. क्या कह रहा है? Decreasing the temperature at which heat is supplied, ये नीचे ले गया तो ये भी गलत हो गया। मैंने कहा ना स्ट्रेच करो। Increasing the temperature at which heat is supplied and decreasing the temperature at which heat rejected. अब देखो ये स्ट्रेच हुआ ना, देख रहे हो समझने का ऑप्शन मैंने क्या बताया आपको, हमेशा कर्व को स्ट्रेच करो, ऐसे या ऐसे, ऐसे और ऐसे स्ट्रेच करोगे तो क्या होगा, उससे आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव करेगी। चाहे वीसीआरएस साइकिल हो उसमें भी यही फंडा होता है, है ना, इन जनरली, ठीक है। तो ऐसे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर हम बोलेंगे तो पहले वाले कर्व में ऊपर से तो स्ट्रेच कर रहा है लेकिन नीचे से भी ऊपर ही को ले जा रहा है, तो वो स्ट्रेच नहीं हुआ, काट दिया हमने। दूसरे वाले में क्या कर रहा है, यहाँ पे नीचे से तो डाउन कर रहा है तो यहाँ पे भी काट दिया हमने। तीसरे वाले में क्या कर रहा है, ऊपर से इसको स्ट्रेच कर रहा है और नीचे से इसको स्ट्रेच कर रहा है, तो ऐसे में that is easy way कि इसी से एफिशिएंसी हमारी इंप्रूव करेगी। तो आप सीधा सीधा जो है उस सी को ही करेक्ट आंसर कह सकते हैं, सी को ही करेक्ट आंसर कह सकते हैं। C is the correct answer, C is the correct answer. Clear है? क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
ठीक है, चलिए next question. Reheating is mainly adopted, reheating is mainly adopted to gain advantage of dash in the low pressure stages and regeneration is adopted to dash the thermal efficiency of the cycle. चलिए बच्चों ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए। लाइव क्लासेस में भी अब ऐड आने लगे हैं क्या? हम्म? पहले तो नहीं आते थे, ये मेरे को लग रहा है यूट्यूब ने पैसे कमाने के लिए और बढ़िया ऑप्शन दे दिया है। चलो हम चेक करेंगे सेटिंग, अगर ऐड आ रहे होंगे तो उसमें ऑप्शन जरूर आ रहा होगा ऐड चलवाने न लगने, लाइव क्लासेस में हटा सकते हैं। वैसे मेरे ख्याल से लाइव क्लासेस में स्टार्टिंग और एंड में आते थे, बीच में पता नहीं क्यों आने लग रहे हैं अब। Reheating is mainly adopted to gain advantage of dash in the low pressure stages and regeneration is adopted to dash the। देखो अच्छा क्वेश्चन है बच्चों ये, इसको आप वैसे भी स्टेटमेंट के तौर पर भी याद रख लीजिए। क्या कह रहा है कि रीहीटिंग को हम मेनली अडॉप्ट करते हैं जब टू गेन एडवांटेज ऑफ, किसके एडवांटेज। अब आप सबको पता है बच्चों रीहीटिंग करने का तरीका क्या है कि हमने यहां से सुपर हीट किया, then उसके बाद हमने क्या किया, स्टीम जो बाहर निकली है उसको ऐसे करके वापस रीहीट करा दिया है ना उसी टेम्परेचर तक। तो इससे क्या है हमारा टरबाइन वर्क ये भी ये भी ऐसे मिलता है हमें स्टेजेस में। तो वहां से हम लोग वो उस कंडीशन में हम लोग क्या देखते हैं, उस कंडीशन में हम लोग देखते हैं कि reheating is mainly adopted to gain advantage of क्या, स्टीम जो हमारी सुपर हीटेड है, जो ड्राई स्टीम है, उसको मैक्सिमम यूटिलाइज करने के लिए ऐसा करते हैं। तो यहां पे क्या आना चाहिए, स्टीम कंडीशन ड्राई, कि ड्राई स्टीम कंडीशन की अगर हम बात करेंगे, ड्राई स्टीम कंडीशन की अगर हम बात करेंगे तो हमें यहाँ पे एडवांटेज मिलेगा रीहीटिंग का। दूसरा क्या है, regeneration is adopted to dash the thermal efficiency of the cycle. तो भैया इंक्रीज करने के लिए, ऑब्वियस सी बात है, थर्मल एफिशिएंसी को क्या करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए। तो हम क्या कंडीशन बोलेंगे, that is to dried steam and increasing the efficiency, thermal efficiency. B is the correct answer, जो कि मैक्सिमम बच्चों ने दिया भी है। बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, बिल्कुल सही, B is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कंपेयर टू थ्रॉटल गवर्निंग, अगर हम थ्रॉटल गवर्निंग की बात करें, the cut off governing in steam engine is, compare to throttle governing the cut off governing in steam engine is, अगर हम थ्रॉटल गवर्निंग, अब देखो गवर्निंग ऑफ स्टीम टर्बाइन जो है वो अपने आप में एक टिपिकल टॉपिक है। मैंने बहुत बार सोचा कि इस टॉपिक को अच्छे से शॉर्ट करके आप लोगों को बताऊं, लेकिन कर नहीं पाया अभी तक। लेकिन कोशिश जरूर करूंगा कि जल्द ही जो है इस टॉपिक को, पढ़ना, पढ़ के शॉर्ट करना जरूरी है। वैसे तो बहुत कुछ दिया है गवर्निंग के बारे में, लेकिन पढ़ के थोड़ा शॉर्ट करना जरूरी है कि गवर्निंग से कभी कभार क्वेश्चन आ जाते हैं, खासकर एसएससी जैसे फॉर्मेट में तो जरूर पूछे जाते हैं। तो हो सकता है अभी मेंस के चक्कर में कर दूँ थोड़ा शॉर्ट इसे।
ठीक है। तो कंपेयर टू थ्रॉटल गवर्निंग की बात करें, थ्रॉटल गवर्निंग कंपेयर में जो कट ऑफ गवर्निंग होती है इन स्टीम इंजन वो क्या होती है, ज़्यादा बेटर रहती है, मोर एफिशिएंट रहती है या मोर, अ, एफिशिएंट लेस इकोनॉमिकल रहती है? तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों कि एफिशिएंट तो रहेगी थ्रॉटल गवर्निंग कंपेयर में, जो कट ऑफ गवर्निंग है वो एफिशिएंट तो रहेगी, लेकिन हमारी क्या होती है, खर्चा ज़्यादा करा देती है, ठीक है ना। तो इसलिए याद रखिएगा it is more efficient and more economical, it is more efficient and more economical compare to throttle governing. अगर बात करें तो cut off governing in steam engine is throttle governing compare में कट ऑफ गवर्निंग जो है वो एफिशिएंट भी ज़्यादा होती है और ज़्यादा इकोनॉमिकल रहती है, ठीक है ना। हाँ, इसका कोई आइडिया नहीं, बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है आइडिया नहीं होगा क्योंकि आपने अलग से टॉपिक को नहीं पढ़ा है, टॉपिक वाइज तरीके से नहीं पढ़ा है ऐसा ना, कोई दिक्कत नहीं, जल्दी उसे कोशिश करेंगे लेने की। नेक्स्ट क्वेश्चन, खासकर मेंस के लिए तो जरूरी है, मेंस के लिए जरूर कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन है बच्चों, in reaction turbine when steam flows through the fixed blades. अब बच्चों सबको पता है रिएक्शन टर्बाइन में हमारा क्या है, रिएक्शन टर्बाइन। रिएक्शन टर्बाइन की अगर हम बात करें तो रिएक्शन टर्बाइन में वो कह रहा है कि जब हमारा स्टीम फिक्स ब्लेड से फ्लो करती है तो हमें क्या इफेक्ट देखने को मिलता है। जैसे कि इंपल्स टर्बाइन में आप जानते हैं कि फिक्स ब्लेड से सब कुछ कांस्टेंट रहता है, प्रेशर भी कांस्टेंट रहता है, वेलोसिटी भी कांस्टेंट है, फिक्स ब्लेड से कोई रोल नहीं होता। लेकिन जब हम रिएक्शन टर्बाइन की बात करते हैं तो वहां पे फिक्स ब्लेड जो है, वहां पे फिक्स ब्लेड जो है वो समहाउ नोजल की तरह ही काम करती है, वो समहाउ नोजल की तरह ही काम करती है, जिसमें प्रेशर का डिक्रीमेंट ही होता है और वेलोसिटी का इंक्रीमेंट ही होता है। तो अगर हम बात करेंगे कि रिएक्शन टर्बाइन में steam flows through the fixed blade, तो pressure decreases while velocity increases, pressure decreases while velocity increases. Clear है, ये चीज ध्यान रखिएगा, it behave like a nozzle over a reaction turbine. Clear है, ठीक है। Next question, hermetical compressor, semi hermetical scaled compressor, open type compressor, expansion device. ठीक है, यहाँ पे कुछ हमें डिवाइसेस दिए गए हैं और नीचे कुछ कैरेक्टरिस्टिक उसके बताए गए हैं, जिसमें एक जगह कैपिलरी ट्यूब है, both compressor and motor enclosed in a shell और केसिंग है, both compressor and motor enclosed in a shell और casing with a removable cylinder cover है, और चौथा है आपका driving motor not enclosed in a shell और casing and connected to the shaft driving the compressor. चलिए अब यहाँ पे अगर हम मैच करें तो एक एक ऑप्शन भी अगर आप मैच करोगे तो इजीली मैच हो जाएगा। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे देखें बच्चों तो हमारा हर्मेटिकल कंप्रेसर आप लोगों के साथ कई बार जिक्र हो चुका है, जहाँ पे आप जानते हैं कि हमारी मोटर और रोटर, कंप्रेसर और मोटर जो है वो एक ही सील्ड, अ, कैबिनेट के अंदर होता है, है ना। तो ये आप लोग जानते हैं। तो उसके हिसाब से अगर हम देखें तो both compressor and motor enclosed in a shell और केसिंग, एक तरफ तो लिखा है शेल और केसिंग, दूसरी तरफ लिखा है शेल और casing with a removable cylinder cover. तो याद रखिए हर्मेटिक में रिमूवेबल नहीं होता है कवर, हर्मेटिक में सील्ड पैक होता है। तो ए का तो सीधा सीधा हो जाता है बच्चों, two is the correct answer.
ठीक है। अब सेमी हर्मेटिकल जिसे हम बोलेंगे, सेमी हर्मेटिकल जिसे हम बोलेंगे, उसमें ये ऑप्शन रहता है कि उसमें सिलेंडर कवर जो है वो रिमूवेबल हो, तभी उसे सेमी हर्मेटिक बोल रहे हैं कि कंबाइंड तो है, एक, अ, शेल के अंदर तो है, लेकिन वो रिमूवेबल भी है उसका कवर। तो ऐसे में इसको हम बोल देते हैं थ्री ऑप्शन, ठीक है, थ्री ऑप्शन। अब ओपन टाइप कंप्रेसर की बात करेंगे तो ओपन टाइप आपका क्या है, driving motor not enclosed in a shell और casing connected to the shaft driving, simple. Open type की अगर बात करेंगे तो मतलब जो ओपनली रखा हुआ है, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा साफ साफ फोर वाला ऑप्शन। और एक्सपेंशन डिवाइस की बात करेंगे तो हमने कहा था एक्सपेंशन डिवाइस को हम as a capillary tube use करते हैं, तो that is हमारा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो two three four one is the correct answer. तो अगर ऑप्शन में देखें तो B is the correct answer, जो कि मैक्सिमम बच्चों ने सही आंसर दे दिया है, B is the correct answer, B is the correct answer. Clear है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Higher efficiency during the higher efficiency during the regeneration process in Rankine cycle is because of higher efficiency during the regeneration process in Rankine cycle because of. तो बच्चों रैंकाइन साइकिल में, अ, higher efficiency during the regeneration के दौरान जो हायर एफिशिएंसी हमें मिलती है वो किसके वजह से है? Because of heat is added before steam enters the low pressure turbine. The average, देखो रीजनरेशन को अच्छे से पढ़ के जाएगा बच्चों, अगर आप मेंस देने वाले हैं तब भी, और अगर आप यूकेपीएससी देने वाले हैं तब भी, ठीक है ना, या beml का एग्जाम देने वाले हैं तब भी, रीजनरेशन is always in दो तीन चीजों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है ना। तो रीजनरेशन के इफेक्ट को जरूर अच्छे से पढ़ के जाएगा, ठीक है। रीजनरेशन का इफेक्ट क्या-क्या होता है, जिसमें एफिशिएंसी का इंप्रूवमेंट होता है, मीन टेम्परेचर का इंक्रीमेंट होता है, ठीक है ना, हीट रेट का डिक्रीमेंट होता है, नेटवर्क जो है आपका टरबाइन का वो डिक्रीज होता है, नेटवर्क डिक्रीज होता है, लेकिन इंक्रीज is the steam rate आपका इंक्रीज होता है, ठीक है ना, और ठीक है ना, ये कुछ इफेक्ट याद रखिएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से जो पूछ रहा है तो याद रखिएगा because of क्या होगा भाई, मीन टेम्परेचर जो आपका हीट एडिशन का बढ़ रहा है उससे बेनिफिट होगा। तो that is अगर हम बात करें heat is added before the steam and, तो the average temperature of heat addition the boiler increases, तो बिल्कुल जो मीन टेम्परेचर की बात कर रहा है वो यहाँ पे बी वाले पॉइंट पे कर रहा है। और ये सब मैंने ग्राफिकली भी आप लोगों को समझा रखा है नोट्स में कि ये मीन टेम्परेचर बढ़ता कैसे है, ठीक है ना, चाहे रीहीटिंग के केस में समझा रखा हो या रीजनरेशन के केस में समझा रखा हो, तो जहाँ भी समझा रखा है वहाँ जरूर इस चीज को पढ़ के चलेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट ये रहने वाली है बात। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following statement about unused heat, unused मतलब जो यूज नहीं हुई है heat from an energy source in a steam power plant is correct, it not used by economiser. ठीक है, वो पूछ रहा है यहाँ पे करेक्ट बताना है आपको, करेक्ट क्या है। तो not used by economiser तो गलत है, इकोनोमाइजर भी यूज करता है। It use to cool the steam in condenser, it use to cool the steam in condenser, गलत।
Is directly release to atmosphere, गलत। Is use to preheat feed water, super heat the generator, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। यूज्ड बाय इकोनोमाइजर भी आना चाहिए था, लेकिन वो नॉट यूज बोल रहा है इसलिए वो गलत है, ठीक है ना। बिल्कुल बॉयलर साइज इंक्रीज करने, बिल्कुल सही जसवीर, बिल्कुल सही गैस कर रहे हैं आप, बिल्कुल सही। D is the correct answer, D is the correct answer. D जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है सभी लोगों का जिन्होंने भी सही आंसर किया है, ठीक है ना। Very good, very good, very good. चलिए बच्चों, आज के क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हुए हमारे दिन के, ठीक है। क्वेश्चन मैं थोड़े और लेता, लेकिन अभी मुझे खुद पे कॉन्फिडेंस नहीं था कि सेशन को पूरा प्रॉपर मैं चला पाऊंगा, लेकिन अब मुझे लगता है मैं करा लूंगा सेशन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि बच्चों दिवाली है, सब कुछ है, सेफ रहिएगा क्योंकि आप लोगों का पेपर है, तो यही चीज़ मेरे पे भी लागू होती थी, बट वेरी सॉरी मैं सेफ नहीं रख पाया खुद को थोड़ा सा, और कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है वो अपने को प्रॉब्लम में डाल दिया किसी। लेकिन उम्मीद है, जैसे मैंने कहा कि ये सेशन हो गया है, तो उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों, क्योंकि ये भी प्रॉब्लम लंबी है थोड़ी, दो तीन महीने, दो तीन हफ्ते की प्रॉब्लम है, तो इसको फ़िलहाल किनारे करते हैं, इसलिए मैं इस पर डिस्कस भी नहीं करना चाह रहा हूँ कि क्या है क्या नहीं, यही कहानी किससे आपको सुनाता रहूँ। इन चीज़ों पे ना पड़ते हुए इसको फ़िलहाल जैसे मैं इग्नोर कर रहा हूँ आप भी इग्नोर करिए क्लास के दौरान, और अपना फोकस करिए क्लास पे। और मैं भी उम्मीद करता हूँ कि हमारी जैसे ये क्लास हुई है, ऐसी सारी क्लासेस जो हैं वो आगे कंटिन्यू हम लोग इसी तरह से करेंगे, ठीक है। और बेहतर बेहतर कुछ क्लास आएंगे। आज एक बहुत अच्छा सोल्यूशन भी मैं आपको देने वाला हूँ ई बुक की फॉर्म में, जैसा मैंने कहा था, ठीक है। तो उसका वेट करिएगा उस video का। Thank you very much, देखिएगा जरूर उस video को। Thank you.